हेलो स्टूडेंट्स, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड डिस्कस करने के बाद we will move to substitution method, या पहले elimination ट्राई कर लेते हैं, then we will go for substitution. ठीक है, तो सेकंड मेथड की बात कर रहे हैं अपन, elimination method. ठीक है, फिर तो वही दो इक्वेशन ले लेता हूं, उनको elimination method से सॉल्व करता हूं, साथ में इसके रूल्स और तरीके डिस्कस कर लेंगे, विद एग्जांपल देख लेते हैं। तो मान लिया मैंने एक इक्वेशन ली ऐसे और दूसरी इक्वेशन ली से इस टाइप से। ठीक है, ये दो इक्वेशन ले ली। अब इनको मुझे elimination method से सॉल्व करना है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड तो डिस्कस कर चुके हैं, वो तुम देख लेना, इस टाइप से फॉर्मेट बना के अपन कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, that is described in my previous video. अभी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से करना है तो सबसे पहले क्या देखना है, इन दोनों Equations में x के कोफिशिएंट्स या y के कोफिशिएंट्स को देखना है अपन ने कि वो क्या क्या आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे x का कोफिशिएंट 2 आ रहा है, यहाँ पे x का कोफिशिएंट 1 आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे y के कोफिशिएंट पॉजिटिव 3 आ रहा है और इधर y का कोफिशिएंट नेगेटिव 2 आ रहा है। अब मुझे elimination method का पहले तो मतलब बताना चाहिए, elimination का मतलब क्या होता है। देखो, elimination वर्ड तुमने कई बार सुना होगा, अपनी स्टडीज में भी सुना होगा, गेम्स वगैरह प्ले करते हो वहां भी सुना होगा। एलिमिनेट करना, एलिमिनेट करना मतलब क्या होता है, खत्म करना। ठीक है, इसका हिंदी मीनिंग क्या है, फिनिश करना। ठीक है, तो एलिमिनेट करने के लिए क्या करेंगे, देखो पहला रूल ये एलिमिनेट करने का कि x के कोफिशिएंट और y के कोफिशिएंट इक्वल होने चाहिए। ठीक है, यहाँ पे x के कोफिशिएंट कितने हैं, 2। अब यहाँ पे x का कोफिशिएंट 1 है, 2 बनाने के लिए what I can do, I can multiply with 2, but वो मल्टीप्लिकेशन सिर्फ x के लिए नहीं होगा, पूरी इक्वेशन के लिए होगा। ठीक है, दूसरा कोई स्टूडेंट कह रहा है कि नहीं सर मैं तो y को एलिमिनेट करना चाहता हूं, तो उसको अभी अपन डिस्कस करते हैं। ठीक है, y को एलिमिनेट कैसे करेंगे, पहले x के लिए देख लेते हैं। तो इन दोनों Equations को मैंने रीराइट करके लिख दिया। फर्स्ट वाली में तो कुछ किया ही नहीं था, 8 को भी इधर ले आया, उधर रखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इधर सॉल्व करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। y के लिए अपन इस कांस्टेंट को इधर रख के सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, इसको मल्टीप्लाई किया, ये हो गया 2x, ये हो गया -4y और ये हो गया -6। ठीक है, sorry plus of 6, sign change कर दिया, इक्वल्स टू 0। यहां तक सॉल्व हो गया। अब ये देखिए, जो आपने कोफिशिएंट सेम किए थे उन दोनों के साइन सेम है या डिफरेंट है। अगर तो सेम मिल रहे हैं, जैसे यहाँ पे भी प्लस का 2 मिल रहा है, यहाँ पे भी प्लस का 2 मिल रहा है, तो मैं क्या करूंगा, नीचे वाली Equations के सारे साइन चेंज कर दूंगा।
ठीक है, इसका एग्जिस्टिंग मीनिंग क्या है उसको भी देख लेंगे अभी। तो जब मैंने साइन चेंज किए तो ये कैंसिल हो गया, that is 7y minus, ये दोनों नेगेटिव थे जुड़ गए, इक्वल्स टू 0, एंड y यहां से आ गया 2। ठीक है, ये 7 डिवाइड में जाएगा तो 14/7 is 2, y 2 आ गया। अब इस y को you can substitute either in this और इन this और इन this equation. तो मैं इसमें पुट कर रहा हूं y की वैल्यू, तो मेरे पास आया x minus 2 into 2 is equals to minus of 3, तो x is equals to 4 minus 3 that is 1। तो इसका आंसर क्या हो गया 1 and 2, 1, 2, x की वैल्यू 1, y की वैल्यू 2। तो please pause the video and note it down. ठीक है, मूव करते हैं फर्दर। ये मैंने क्या किया, मैंने अभी तो x के कोफिशिएंट सेम किए थे, ठीक है, अब की बार मैं क्या कर रहा हूँ, y के कोफिशिएंट सेम कर रहा हूँ। तो यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 2 है, तो मैं इस इक्वेशन को तो कर देता हूँ 2 से मल्टीप्लाई और इस इक्वेशन को कर देता हूँ 3 से मल्टीप्लाई। तो ये 3 2 हो जाएगा 6, ये भी 3 2 हो जाएगा 6, सेम बन गया ना कोफिशिएंट्स। वो पहली रिक्वायरमेंट है, मतलब जिसको एलिमिनेट करना है उसके कोफिशिएंट अपन को सेम करने पड़ेंगे। अगर x को एलिमिनेट करना है तो यहाँ पे मैंने x के एलिमेंट कोफिशिएंट सेम किए थे, y को एलिमिनेट करना है तो मैं y के कोफिशिएंट सेम करूंगा। ठीक है, तो इस इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई किया तो आ गया 4x plus 6y। अब की बार कांस्टेंट मैंने इधर ही पड़े रहने दिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, 16। ठीक है, इसको 3 से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया 3x minus 6y equals to minus of 9। ठीक है, 3 3 जा 9 और नेगेटिव साइन लगा रहने दिया। अब आप ये देखो कि जो कोफिशिएंट्स आपने सेम किए हैं, y के सेम किए हैं, इन दोनों का साइन तो पहले से ही अलग है, साइन चेंज करने की तो जरूरत ही नहीं है, ये तो ऐसे ही कैंसिल हो रहा है। ठीक है, फेयर। तो ये आ गया 7x equals to 7 और x की वैल्यू 1 आ गई। और आपने देखा था कि जब अपन ने ये y की वैल्यू 2 सब्सटीट्यूट की थी तब भी x की वैल्यू 1 ही आई थी, तो both the ways are correct. ठीक है, बस आपको ये ध्यान रखना है कि अगर कोफिशिएंट्स जो आपने बराबर किए हैं उनके साइन सेम है तब तो आप चेंज करोगे, अगर दोनों नेगेटिव है तब भी चेंज करोगे, दोनों पॉजिटिव है तब भी चेंज करोगे, और अगर साइन डिफरेंट है तो आपको वो साइन चेंज करने वाला प्रोसेस करने की जरूरत ही नहीं है, just continue with your question. Okay, तो please pause and note it down. Next we will continue with substitution method. ठीक है, one thing I would like to add कि ये जो मैं आपको मेथड्स करवा रहा हूं, ठीक है, इन मेथड्स की आप प्रैक्टिस करें either with the question of your notebooks, ठीक है, सॉरी टेक्स्ट बुक्स और अदर रिफ्रेशर्स, ठीक है। अगर किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो मुझसे पूछें। वैसे बता दूं कि इन मेथड्स को अच्छे से सीखने के बाद जो प्रॉब्लम आएगी वो आपकी कैलकुलेशंस में आएगी, ठीक है। तो be alert with your calculations, ठीक है, थोड़ा ध्यान से करें कैलकुलेशंस, और अगर आंसर नहीं आता तो दोबारा एक बार चेक कर लें अपनी कैलकुलेशंस, ठीक है। We will move to substitution method. तो कोई भी से मैंने कोई भी एक एग्जाम्पल ले लिया, चलो मान लो एक ये हो गया, एक ये हो गया, ऐसे करके दो Equations दी हुई हैं, ठीक है। और इनको अब की बार अपन ने substitution method से सॉल्व करना है, ठीक। substitution method में जो वर्ड आ रहा है ना, ये substitution, पहले इसका मतलब समझिए, उसके बाद फिर it will be easy to remember कि सर कौन से मेथड में क्या काम करना है। देखो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन बताया मैंने, क्रॉस का मतलब ये होता है, तो आपने एक इस डायरेक्शन में मल्टीप्लाई किया, फिर दूसरी डायरेक्शन में मल्टीप्लाई किया, फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट करा, ठीक है, वो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो अपन को नाम से पता लग रहा है भाई क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है, ठीक है। elimination method में देखा कि हमने एलिमिनेट किया, तो एलिमिनेट कब करते हैं, जब कोएफिशिएंट सेम होंगे, तो वो प्रोसेस हो गया। substitution method में क्या है, सब्स्टिट्यूट का मतलब होता है कि एक पार्ट, substitution का मतलब एक पार्ट को रिप्लेस करना, सब्स्टिट्यूट करना, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन में से या तो x की या तो y की, दोबारा इन दोनों Equations में से किसी एक इक्वेशन में से या तो x की वैल्यू या y की वैल्यू निकालो। तो I will choose this one, तो मैंने यहां से वैल्यू निकाल ली, -1 का -1 रहा, ये -y उधर जाके पॉजिटिव y हो गया, ये ठीक है। अब इस x की वैल्यू मैं यहां सब्स्टिट्यूट कर दूंगा, मतलब ये हो जाएगा 7, x की वैल्यू मुझे सब्स्टिट्यूट करनी है, प्लस 5y equals to 17, और यहाँ पे मैंने ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी जो कि मैंने निकाल ली थी, ठीक है। क्या किया, इन दोनों इक्वेशन में से किसी एक इक्वेशन में से x की या y की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी थी, तो मैंने x की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करी। इसको सॉल्व करता हूँ, this will be minus of 7y 7, ठीक है, plus 7y plus 5y equals to 17, ठीक। अब ये -7 उधर जाके प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा 12y equals to 24 and y is equals to 2।
Y आ गया आपके पास। ये y जब आप इधर सब्स्टिट्यूट करोगे, इस y की वैल्यू या तो इधर कर लो, इधर कर लो, इधर कर लो, वो तुम्हारी मर्जी है, लेकिन यहां सबसे इजी काम होगा। तो मैंने इधर सब्स्टिट्यूट की y की वैल्यू, तो x is equals to -1 plus 2 that is equals to 1। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी बाय the way 1 और 2 ही आ गया, ठीक है। X is equals to 1, y is equals to 2। तो please pause the video and note it down. इसमें एक और चीज देखो कि मैंने इसी इक्वेशन को क्यों यूज किया, हालांकि मैं अगर इसको यूज करता पहले, मतलब यहां से x या y की वैल्यूज निकालता तो भी आंसर तो करेक्ट आना था। बट आप क्या करें, आपकी मिस्टेक कम हो, कैलकुलेशन कम हो, इसके लिए आपको बता रहा हूं कि जिस इक्वेशन में कोफिशिएंट छोटा दिखे आपको, जैसे यहाँ पे मुझे 1 दिख रहा था तो 1 को तो हमेशा प्रायोरिटी दो, जहां पे जिसका कोफिशिएंट 1 दिखे ना उसी की वैल्यू निकालो, तो it will be easy for you, ठीक है। तो next we will continue with next topic. Next we will move to word problems, ठीक है। word problems का मतलब ये हुआ कि आपको जो क्वेश्चन होगा वो वर्डिंग में दिया जाएगा, उसको पहले आपको मैथमेटिकल इक्वेशन में कन्वर्ट करना होगा, then you will be able to solve it. एक चीज, दूसरी चीज ये मैंने जो आपको तीनों मेथड बताए हैं, substitution, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, elimination, ये तीनों मेथड आपको आने चाहिए। किस लिए आने चाहिए? एग्जामिनर कभी कभी मेंशन कर देता है कि solve the following pair of linear equation by this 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 method. तो अगर उसने substitution लिख दिया तो फिर substitution से ही करना पड़ेगा। अगर आप elimination से उसका आंसर निकालते हो तो it will not be helpful for getting the marks, ठीक है। तो word problems पे चलते हैं। पहली इसमें एप्लीकेशन लेते हैं, word problem related to ages, ठीक है। एज के ऊपर किस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो एक एग्जांपल ले लिया सबसे पहले, तो मान लिया a father is 5 times of his daughter, ठीक है, आफ्टर 6 इयर्स, ठीक है, he will be thrice of her daughter, find their present ages।
ये क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन तो वर्ड में दिया हुआ है, वर्डिंग्स में दिया हुआ है। इसको सबसे पहले तो इसको फॉर्म करना है एल्जेब्रिक Equations में, then इसको सॉल्व करना है। तो ये तो मैंने ऐसे एग्जांपल ले लिया। अब इसका सिनेरियो देखते हैं बनता क्या है, सीन कैसे बनाना है क्वेश्चन को सिंपली करने का। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले एक रफ में टेबल जनरेट करनी है। जैसे एक पोर्शन रफ निकाल लिया, ये काम रफ में ही करना है, याद रखें। इसमें क्या करना है, कैरेक्टर, ये कॉलम्स बनेंगे, कैरेक्टर, एक प्रेजेंट age जो कि निकालनी होती है हमेशा, और एक जो भी केस दिए होंगे वो तुम देखना केस कितने दे रखे हैं, 2 3 4, वो जितने भी दे रखे हैं उसके हिसाब से टेबल जनरेट होती जाएगी। अब इस क्वेश्चन में देखा मैंने कैरेक्टर कौन कौन मिल रहा है, तो एक तो फादर मिल रहा है और एक डॉटर मिल रहा है। यहाँ पे लिख लिया फादर और ये डॉटर। अब क्वेश्चन में ऑलमोस्ट प्रेजेंट age ही पूछी जाएगी, ठीक है। और Mathematics में क्या होता है, जो पूछा जाता है ना वो अपन को नहीं पता होता तो अपन मान लेते हैं, ठीक है। जैसे मान लो पूछा है कि find the age of father, तो मैंने मान लिया x। अब उस x के बिहाफ पे मैं सारी कैलकुलेशंस कर लूंगा, लास्ट में वैल्यू निकाल दूंगा। तो इसमें दो जन है, तो मैंने एक की एज x मान ली, एक की एज y मान ली, मुझे पता नहीं है, ठीक है। अब तुम ये देखो कि इतना सब करने के बाद में क्वेश्चन में केसेस किस हिसाब से दे रखे हैं, तो केसेस ऐसे दे रखे हैं। अब फादर is मतलब वो प्रेजेंट की बात कर रहा है, तो ये वाला केस तो ले लिया मैंने, प्रेजेंट केस। तो दूसरा केस कह रहा है आफ्टर 6 इयर्स, तो यहां पे दूसरा ये केस क्या है, आफ्टर 6 इयर्स, ये मेंशन कर दिया, और कुछ भी नहीं दे रखा तो इस कॉलम को हटा दिया, ठीक है। अब तुम ये देखो जिसकी एज आज मान लो 26 इयर्स है, ठीक है, तो 6 साल बाद कितनी हो जाएगी, वो 32 हो जाएगी। क्या किया आपने, 26 में 6 ऐड किया। अभी इसकी तो मुझे आज की एज पता ही नहीं है, पर मुझे 6 साल बाद की जाननी है, तो that will be x plus 6। आज की जितनी होगी उसमें 6 ईयर्स ऐड कर देंगे, वो 6 साल बाद की हो जाएगी, और ये हो जाएगी y plus 6, ठीक है। ये टेबल मेरा पूरा जनरेट हो गया। अब क्या करना है, इस टेबल की हेल्प से अपन को इक्वेशन बनानी है। तो आप ये देखो, ये प्रेजेंट एज वाला केस क्या है उसको पूरा रीड करेंगे।
ये केस है, मतलब ये वाला कॉलम, इस कॉलम की बात कर रहा हूं। अब इसमें तुम ये माइंड में रखना कि फादर को x को बोल रहा है, फादर किसको बोल रहा है, x को, और डॉटर किसको बोल रहा है, y को। एक बात तो ये ध्यान रखना। दूसरी बात ये ध्यान रखना कि इंग्लिश लैंग्वेज का helping verb is equals to equal sign of mathematics. मतलब हेल्पिंग वर्ब जितनी भी है इंग्लिश की, वो सारी की सारी मैथ्स में आके क्या बन जाती है, इक्वल्स टू का मार्क्स बन जाते हैं, साइन बन जाती है, ठीक है। तो अ फादर is 5 times, मतलब 5 मल्टीप्लाई करना है किसमें, daughter. Simple first equation generate होगी। अब दूसरी बात क्या बोल रहा है, आफ्टर 6 इयर्स, मतलब इसकी बात कर रहा है, इस वाले की बात कर रहा है। तो आफ्टर 6 इयर्स क्या बोल रहा है, he will be, मतलब फादर will be, मतलब फादर 6 इयर्स बाद का फादर ये रहा x plus 6, ठीक है। Will be का मतलब हेल्पिंग वर्ब लग गई, थ्राइस का मतलब 3 टाइम्स, डॉटर तो 6 साल बाद वाली ही डॉटर की एज लिखेंगे, और ये आ गई आपकी सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लो इक्वेशंस को। सिंप्लीफाई का मतलब इसको रिजल्टेंट फर्स्ट मत दो, चलो इसको ऐसे लिख लो x minus 5y equals to 0, मतलब कुछ नहीं किया, 5y को इधर लेके आया, वो नेगेटिव हो गया। ऐसे ही इसको एडजस्ट कर लिया तो ये हो गया x, यहां से 3 मल्टीप्लाई करोगे तो 3y minus का आ गया, ठीक है, और ये आएगा -18 प्लस 6, ये 18 इधर आके माइनस होगा तो -12 इक्वल्स टू 0। तो this will be your first equation and this will be your second equation. तो please pause the video and note करो यहां तक। अब तुम एक काम करो, वीडियो को दोबारा पॉज करो और इसको elimination method से सॉल्व करके देखो। अभी वीडियो पॉज करके सॉल्व करके देखो। Okay, I will solve with elimination method. तो यहां देखो x का कोएफिशिएंट यहां भी 1 है, यहां भी 1 है, सेम पहले से मिल गया, मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ा। अब ये देखा कि ये भी 1 पॉजिटिव है, ये भी 1 पॉजिटिव है, तो साइन चेंज कर दिए, ठीक, सिंपल। अब ये हो गया माइनस का 2y positive of 12 equals to 0, यहां से y की वैल्यू आ गई 6, 6 आ गई। इस 6 को आप यहां पे पुट कर दो तो x will be equals to 5 into 6, that will be equals to 30। मतलब आंसर लिखोगे तो फादर्स age 30 years and daughter's age 6 years. This is your final answer. Please pause the video and note it down. Let's move to next question. That is, 2 years ago, father was 5 times as old as his son. 2 years later, his age will be 8 more than 3 times age of his son. Find their present ages. फिर से एक बार रफ के अंदर टेबल जनरेट कर ली। ये काम आप रफ में ही कीजिएगा, ठीक है। ये तो कैरेक्टर हो गए, ये प्रेजेंट एज होगी। अब केस में मुझे दिख रहा है एक तो 2 इयर्स लेटर लिखा हुआ है, एक 2 इयर्स अगो लिख रखा है। तो ये तो लिख दिया मैंने बिफोर 2 इयर्स, ये लिख दिया आफ्टर 2 इयर्स, ठीक है। कैरेक्टर ढूंढे, कैरेक्टर वही दिखे, एक तो फादर दिखा, एक दिखा सन, बस इसके अलावा कोई कैरेक्टर दिख नहीं रहा। तो ये तो लिख दिया फादर, ये लिख दिया सन, इसकी एज मान ली एक्स, इसकी वाई। तो 2 साल पहले ये x minus 2 हो जाएगा, ये y minus 2। जब कुछ स्टूडेंट्स मिस्टेक क्या करते हैं भाई, इसमें 2 माइनस एक्स कर देते हैं, ऐसा तो पॉसिबल नहीं हो सकता। अब मान लो कोई, ये पॉसिबल ही नहीं है, आप ध्यान से देखो तो समझ में आएगी बात क्यों पॉसिबल नहीं है। अब मान लो किसी की एज 1 ईयर है, ठीक है, अब तुम कह रहे हो कि 3 साल पहले, तो तुम क्या कर रहे हो, 3 माइनस 1 कर रहे हो। अगर 1 माइनस 3 कर रहे हो तो you will be notified कि ये तो not possible है, किसी की एज नेगेटिव हो ही नहीं सकती। लेकिन अगर तुमने यहाँ पे 2 माइनस एक्स, मतलब ये मैंने क्या किया, 3 माइनस एक्स किया, x 1 year था, x मुझे पता था, जो वैल्यू पता उसके लिए फील करा सकता हूँ कि क्या चीज गलत है। अब ये 3 माइनस 1 किया तो यहाँ पे तो 2 ईयर्स आ रहा है, जो कि सही बात है एकदम। लेकिन वैसे अपन देखें तो 1 साल का बच्चा 2 साल पहले तो या 3 साल पहले तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, उसकी एज यहाँ पे पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब अपन ने कुछ ना कुछ गलत किया है। तो कभी भी इस टाइप की गलती ना करें इसमें, ठीक है। प्रीवियस वाले में याद रखना, एज में से ही ईयर्स माइनस करना। अच्छा, आफ्टर 2 ईयर्स हो जाएगा ये x plus 2, ये y plus 2, table generate होगी। अब इसके बाद क्वेश्चन पढ़ना है केस वाइज। प्रेजेंट का कोई केस नहीं है तो इस कॉलम को छोड़ दिया। 10 years ago, sorry 2 years ago, ये वाला केस आ गया। कह रहा है फादर वाज 5 टाइम्स, मतलब ये फादर है, ये सन है, तो this was 5 times, वही हेल्पिंग वर्ब को इक्वल्स टू ले लिया, नेक्स्ट क्या है, 2 इयर्स लेटर, मतलब ये आफ्टर 2 इयर्स की बात, इसकी बात कर रहे हैं तो इसी को देखेंगे, ये फादर हो गया, ये सन हो गया, ठीक है। तो his age will be, मतलब इसकी बात कर रहे हैं, his age will be 8 more than 3 times age of his son. तो ये आपकी अगेन दो Equations बन गई, ठीक है। तो अभी नाम ना देके अगेन इसको सिंप्लीफाई कर लिया, तो this will be x minus 5y, ठीक है, plus 10 equals to 0। This will be your first equation and say this will be your second equation, ठीक है। आप शिफ्टिंग करके सॉल्व करिएगा तो जो आंसर आएगा that will be, I think, y will be equals to 10 and x will equals to, this will be solution. By elimination method you can check on your own. I hope समझ में आ गया होगा। Pause the video and note it down. यहाँ पे एक मिस्टेक होगी, x की वैल्यू 8 आएगी, ठीक है, वो x और y सही कैलकुलेट हो गया, इस क्वेश्चन में देखना x की वैल्यू 8 आएगी, ठीक है। Next we will move to word problems related to fraction, fraction type. और ये जो मैंने आपको टाइप करा दिया ना age रिलेटेड प्रॉब्लम्स, अब इसके क्वेश्चन आपको करने हैं, जितने क्वेश्चन करेंगे उतना ये वर्ड प्रॉब्लम का आपका टॉपिक स्ट्रॉन्ग होता जाएगा। मैं करवाऊंगा क्वेश्चन, उससे आपको कोई फायदा नहीं होने वाला, ठीक है। मैंने आपको कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया, फिर अगर आपको किसी क्वेश्चन में दिक्कत आती है तो you can ask me, ठीक। Next will be based on fraction, ठीक है। किस टाइप की प्रॉब्लम है वो पहले डिस्कस कर लेते हैं। एक एग्जांपल ले लिया से, यहाँ ले लिया कि denominator of a fraction is 3 more than numerator, ठीक है। If one is added to both, both मतलब numerator and denominator, the fraction becomes लिख लो, ठीक है, या reduces to लिख लो, कुछ भी लिख लो, 1/2। Find the fraction.
इस टाइप से मान लिया कोई क्वेश्चन है, ठीक है। तो we will start with the solution. करना क्या होता है, fraction के ऊपर जब भी क्वेश्चन आए सबसे पहले आपको fraction मान लेना है, क्योंकि अपन को fraction ही फाइंड करना है। अगेन I will repeat कि जो चीज माननी है उसको इन टर्म्स ऑफ वेरिएबल पहले फिट कर लिया, फिर इसको कैलकुलेशन से सॉल्व किया तो उन वेरिएबल्स की वैल्यू निकाल ली, तो परफेक्ट वैल्यू आ जाएगी आपके पास, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने fraction को माना, let the fraction. अब fraction को अपन बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं। fraction क्या होता है, मतलब p upon q type कोई चीज, ठीक है। तो न्यूमरेटर अलग होगा, डिनोमिनेटर अलग अलग होगा। तो मैंने उसको मान लिया x upon y, जहां पे x मेरा किसका काम कर रहा है, न्यूमरेटर का, y मेरा किसका काम कर रहा है, डिनोमिनेटर का, ठीक है। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं, इक्वेशन अपने आप बनेगी। क्या कह रहा है, denominator of a fraction, denominator कौन है, y, is का मतलब इक्वल्स टू 3 मोर देन, मतलब 3 ऐड करना है किसी चीज में, किस में ऐड करना है, न्यूमरेटर में। तो this is my first equation generate हो गई। सिंपली आपने क्या किया, इंफॉर्मेशन आपके पास पता है सारी की सारी, आपने सिर्फ उसको टैली किया कि वो कहना क्या चाह रहा है, ठीक। फिर इसमें कह रहा है कि ये fraction जो है ये 1/2 बन जाएगा। मतलब अगर मैं सेकंड स्टेटमेंट पूरी पढ़ूं तो उसमें कह रहा है कि ये जो fraction है ना ये 1/2 बन जाएगा। रिड्यूसेस का मतलब ये नहीं है कि कम हो जाएगा, रिड्यूसेस का मतलब ये है कि वो 1/2 बन जाएगा, ठीक है। या बिकम्स का मतलब भी है कि 1/2 बन जाएगा। कब बनेगा, if 1 is added to both, मतलब अगर आपने दोनों में ही 1 ऐड कर दिया तो ये 1/2 बन जाएगा। This will be your second equation. तो इसको सिंप्लीफाई किया, नंबरिंग बाद में दे देना, तो ये हो जाएगा x minus y plus 3 equals to 0 and this will be 2x minus y plus 1 equals to 0। ठीक है, इसको सॉल्व करोगे तो x की वैल्यू 2 आ जाएगी, y की वैल्यू 5 आ जाएगी। इसको you will check with substitution method. I have written the correct answer, आपको चेक करना है, ठीक है। Please pause the video and note this information down.